एक लॉयर के वाइफ का एक टीनेजर के साथ अफेर हो जाता है लॉयर कोई बात पता चली पर उसका भी अफेर चल रहा था मूवी में ट्वीस्ट आने के बाद आगे किया होगा कि हम एक्स्प्लिनेशन में जानेंगे हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको लॉयर्स वाइफ ये कोरियन मूवी एक्स्प्लिन करने वाला हूँ अगर आपको वीडियो अचल लगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट ज़रू कर दीजेगा बिना किसी देगे के एक्स्प्लिनेशन स्टार्ट करते है मूवी स्टार्ट होती है और हमारा में गारेक्टर यंग हमें दिखाया जाता है वो एक्चुल में एक लॉयर है एक जगा पर हो क्राइम सीन पर पहुँच गया इस क्राइम सीन पर बहुत सालों पहले मर्डर करकर उनकी बॉड़ी गार दी थी यंग के क्लाइन के फादर की बॉड़ी भी इसमें थी क्लाइन इस सबसे बहुती डिस्टब हो गया और पुलीस से वो जगड़ा कर देता है इस जगड़े को सौल करते होए यंग इस गड़े में गिर जाता है इसके बाद उसकी वाइव जिसका नाम है यून यह हमसे इंटर्डूस होती है यह बाइक राइड कर रही थी और उसके पीछे एक टीनेजर उसका पीछा कर रहा था अचानक से वो रस्ते से गिर जाती है यह टीनेजर ने नोटिस किया और वहाँ से चला गया आज उसकी मदर इनलोव उसके बेटे का खैल रख रही थी जब उन्होंने मदर इनलोव को घर पर छोड़ा तो उसका बेटा उसे पूछता है क्या ग्राइड मा को पता है कि मैं अडॉप्टर डूँ ग्राइड मा को अफकोस पता था यून कहती है तुम्हें कोई भी इंबरस होने की जरुवत नहीं है तुम मेरे बेटे हो और इस बात से प्राउड रहो इसके बाद रात में यंग यून के जगा पर किसी और लड़की के पास आया वो फिर घर पर आता है शौर वेगर लेता है घर पर हम देखते हैं कि उसके बेटे के साथ उसकी बॉर्णिंग बहुत अच्छी है आज राते तीनों साथ ही सो गए यंग यून से कहता है कल मेरे फादर मेंडल हॉस्पिटल से निकलने वाले प्लीज उन्हें पिक अप कर ले न यून ने कल अपने फादर इनलों को पिक अप किया फादर इनलों गहता है घर जाने से पहले क्यों न हम बेर ले फादर इनलों को बहुत सारे हैल प्रॉलम थे पर फिर भी यून उन्हें अलाव करती है इसके बाद यून को हम काम पर देखते है उसका एक स्टूडियो है जहाँ पर वो लड़कियों को डांसिंग सिखाती है मूवी के फास में हमने जिस टीनेजर को उसका पीछा करते हो देखा था वही टीनेजर उसके पास आया वो भी डांसिंग सिखना जाता था वहाँ की असिस्टंट जब उसे क्वेशन करती है तो थोड़ा सा डर गया और यहां से चला जाता है घर पर यून का बेटा उसे कहता है कि मैं अडॉप्टेड हूँ इस वज़े से सारे बच्चे मुझे चिडाते है यून ने उसे कहा है यह डिलेवरी के वक्त मदर को तकलीफ होती है उसी तरीके से जब उसका बेटा उसके लाइफ में आया था तो उसे बहुत खुश हुई थी उसका हार्ट अपने बेटे के लिए एक करता है उसे बहुत प्यार करती है वो कभी भी उसे अलग नहीं समझती है आज राद यून और यंग इंटिमेट हो गए यून ने आज कल नोटिस किया है कि वो सैडिस्वाइड नहीं हो पाती वो फिर हॉल में जाकर योगा कर रही थी जो टीनेजर उसका बीचा कर रहा था वो ही उसका नेबर भी है उसे राद में भी दूरबीन से देख रहा था अगले दिन यून ने नोटिस किया कि वो लटका और उसके फादर ये दोनों हमेशा जगरते रहते है आज भी उन दोनों में बहुत बड़ी फाइट हुई थी उस लटके को घर से निकलता दे यून भी उसका पीछा करती है वो डारेकल एक ठेटर में आया जहाँ पर एडल मुवी चल रही थी ठेटर में वो अकेला होता इस वज़े से मुवी चल नहीं रही थी पर यून ने भी वही तिकेट पाई किया यंग का जिस लटकी के साथ अफेर चल रहा है पहुच गया था यंग पूछता है कि यह है कौन पर कीम इस बात को इगनोर करती है यून जी इस टीनेजर लड़के की पीछे थी इसका नाम है शिन शिन और यून ने मुवी देखी और इसके बाद यून उससे गयती है कि हम दोनों एक दूसरे को जानते है तुम मेरे सामने ही रहते हो शिन ने फिर उसे लंज के लिए इन्वाइट किया और दोने एक जगा पर आते है इन्होंने बहुत सारी बात है कि आज यंग को बता चला कि कीम एक्चॉर में प्रेगनेंट है तो इस वज़े से वो टेंशन में था इसी के साथ साथ डॉक्टर का भी फोन आया था उसके फादर की भी तबियत बहुत खराप थी उनके पास जीने के लिए बहुत ही कम समय है इन सारी वज़े से वो डिस्टब हो गया और वो बहुत सारा ड्रंक करता है नेक्सेर में हम देखते है कि केम को हस्पिटल में लेकर आया था उसका अबोशन करवा लेता है इसके बाद यंग यून अपनी मदर और फादर को लेकर डॉक्टर के पास आया डॉक्टर उसके फादर को समझाते है कि अगर आपने लाइफस्टाइल चेंज नहीं की तो आपके पास जीने के लिए बहुत ही कम समय है फादर इस बात को थोड़ा सा भी सिरेसले निले थे चेकब के बाद तुरन ये सब स्मोक कर रहे थे यंग हमेशा घर पर बहुत ही लेट आता है आज रात बेटा यून से बुझता है कि फादर अब तक घर क्यों नहीं आए क्या ओ जुट बोल रहे होंगे यून को इस बात पर बहुत ज़्यादा हसी आई पर फिर भी उसके मन में डाउट था तो जाकर वो यंग को देख कर आती है पर फॉर्चुनेटली यंग अपने आफिस में ही है रात में यून अपने फ्रेंड के साथ बात कर रही थी वो बता रही थी कि मुझे लगा था कि शादी के बाद मैं बहुत ही सैटिसफाइट रहूंगे उसे लगता है कि जब वो अन्मैरिट थी तो उसके लाइफ में बहुत सारे एक्साइटमेंट थी इसके बाद यंग ने यून से कहा कि कॉनफरेंस के लिए मैं दो-तीन दिन बाहर जा रहा हूँ पर एक्चॉल में वो किम के साथ हॉलिडे पर जा रहा था गर की साफ सफाई करते हूँ यून ने सब चीजे निकाली इसमें एक लाइट भी था वो पहले बहुत सारे माउंटन ट्रेकिंग क्या करती थी पर अब उसने डिसाइड किया क्यों शिन के साथ जाएगी ट्रेकिंग करते हूँ शिन यून से गयता है इसे के साथ इनका फिर स्टार्ट हो गया था यूंग कीम के साथ एंज्या कर रहा था पर अचानक से उसके फादर की दवेद बहुत ही खराब हो गए उन्हें हॉस्पिटल में एड्मिट किया जाता है वो जल्दी से घर पर वापस आ रहा था पर कीम उसके साथ गाड़ी में ही इन्टिमेट होने लगती है इसे के पैरलल में हम देखते हैं एक डिलिवरी मैन अपने फ्रेंज के साथ बहुत ज़्यादा ट्रंक हो गया अब रात हो चुकी थी और ये दोनों एक दुसरे के आमने सामने आए यंग ने उस आदमी को टकरा दिया उसे बहुत ज़्यादा चोट आ गई थी वो जल्दी से उसे अपने गाड़ी में डालता है और होस्पिटल में छोड़ दिया कीम को घर चुटने के बाद वो अपने फादर के पास होस्पिटल में आया उसके फादर खुन की उल्टिया कर रहे थे इस सब बातों से वो डिस्टरब हो गया था यून उसके पास आकर उसे सहारा देती है सारी चीजों को उसने आज बहुत यच्छे से हैंडल किया था कुछी दिनों में यंग के फादर की डेथ हो गई वो अपने फादर का सब सामान वेकरा देख रहा था अपनी फैमिली के साथ टाइम स्पेंट कर रहा था उसकी मदर ने का ये लाइफ में फर्स्ट बार मैं सही तरीकी से फ्री हूँ फादर तो अल्रेड़ी मेंडल हस्पिटल में थे तो मदर ने उनके लिए वेट नहीं किया था उसको अल्रेड़ी किसी और के साथ अफेर चल रहा है वो उसके साथ खुश है और उसे के साथ रहना चाहती है जब यंग और यून एक साथ अकेले थे तो यंग उसे कहता है तुमने सब कुछ चीज़े बहुत अच्छे से हैंडल की वो जब बहुत अच्छा लगा वो उसके लिए बहुत थैंक्फूल था वो यून से भार तो करता है पर अपनी चीटिंग की आदर छोड़ नहीं पाता इसके बाद नेक्सिन में यून और शिन ये दोनों फेस से मूवी देखने के लिए आए हुए थे यही बरी इंटिमेट हो जाते प्रिवेसली यंग ने जिस डिलूरी मैन को हीट कया था वो उसके पास रिक्रेस्ट करने के लिए आया कहता है प्लीज कोई भी चार्जेस प्रेस मत करना उसकी पूरी फैमिली उस पर डिपेंडन थी यंग ने उसे हाँ कहा पर वो इसे इग्नोर कर देता है नेक्सिन में शिन और यून ये यून के स्टूडियो में दोनों अकेले थे यून उसके साथ इंटिमेट होने वाली थी तभी शिन के फादर ने इन दोनों को पकड़ लिया शिन के फादर बहुत जाता गुसा थे वो यून को कंफरंट कर रहे थे तभी शिन ने जाकर अपना हाथ कास से टकरा दिया उससे खूनाने लग गया था तो फादर उससे हस्पिटल लेकर जाते है घर पर यून जब अपने बेटे के साथ थे तो उसका बेटा कहता है अगर तुम मुझे नहीं बताती कि मैं अडॉप्टेड हूँ तभी सही होता यून ने कहा कि तुमसे कुछ भी छुपाना गलत होता और मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ अगले सीन में हम देखते है कि यंग की मदर अपने न्यू पार्टनर के साथ इस कंट्री को छोड़ कर जा रही थी उसे छोड़ने के लिए यंग की पूरी फैमिल एरिपोर्ट पर आते है हसी कुछी उसे गुड़बाई का शीन के फादर को इनके बारे में पता चलने के बाद भी शीन जाकर यून से मिलाता है इन दोलोंने अपना अफेर कंटिनू किया था इन सब बातों से परिशान होकर शीन के फादर डारेक्ली यंग के पास आये उसे सब कुछ बात बता देते है एक्च्वल में उन्होंने शीन के पीछे एक प्राइविट डिरिक्ट्ट्व लगाया था इस वज़े सुने पता चला था सारा एविडन्स उन्होंने दिखाया इस बात से यंग डिस्टब हो गया और शीन के फादर को यहां से निकल जाने के लिए कहता है वो रात में घर पर आया इसके बारे में यून से कुछ भी बात नहीं करता आज रात भी शांती से सो गए अवली दिन हम देखते हैं कि यंग ने जिस डिलिवरी मैन को हिट किया था वो यह उसके घर का रसा ढून रहा था चलते चलते वो यंग के बेटे से ही मिला वो उसे गाड़ी पर बिठा कर एक सुमसान बिल्डिंग पर लेकर आता है यह डिलिवरी मैन बहुत ही डिस्टब है यंग ने उस पर चार्जेस प्रेस किया थे इस वज़े जो उसकी जॉब चली गई डिलिवरी मैन को पता था कि यंग और केम गाड़े में एक साथ क्या कर रहे थे यह उसकी अकेले की गलती नहीं थी पर फिर भी उसे ही बनिश्मेंट मिल रही थी डिलिवरी मैन को लगता है कि जॉब चले जाने के पाथ उसकी पूरी लाइफ बरबाद हो चुकी है और यंग को ही दोशी मानता है उसे का बदला लेने के लिए उसने उसके बेटे को डारेक्ली बिल्डिंग से नीचे गिरा दिया ये डिलिवरी मैन भी पहले नैशनल प्लेयर हुआ करता था वो अंडर करता है ये उसकी लाइफ यहाँ कैसे पोची और उसने भी सुसाइड कर ली अपने बेटे की डेड़ बॉड़ी को रिकगनाईज करने के लिए यून और यंग को बुलाय किया ये देखकर ये दोनों बहुत रोते है थोड़ा टाइम बीट कया ये दोनों घर पर आते थे और बहुत रोते थे यूंग को पता था कि यून उस पर चीट कर रही है और इस बात से ओर और वी ज़्यादा गुस्ता था उसने फिर किम को यून के सामने कॉल लगाया यूने सब सुन रही थी उसे पुछता है क्या तुमें कुछ भी फरक नहीं पड़ता यून कहती कि तुमें जो अच्छा लगे वो तुम कर सकते हो यून उस पर बहुत ज़ादा गुस्ता होगा कहता है तुमें एक टीनेजर के साथ कैसे आफेर कर सकते हो यून भी उस पर गुस्ता होगी कहती है तुमने भी तो आफेर किया था ये दोनों एक दुसरे को माफ नहीं कर सकते है इनमें बहुत बड़ी फाइट हुई फाइट करते करते यंग की वज़े से यून के हाथ पर चोट आके उसे हस्पिटर लेकर आता है यून को उसने घर छोड़ दिया और कीम से मिलने के लिए उसके घर पर आया कीम उसे कहती है कि आज राद में घर पर नहीं हूँ पर यंग को उसके बहुत ज़ादा ज़रुवत थी उसके घर पर जाकर जबर्देसी डोर नौक करता है आज रात कीम किसी और के साथ थी इस बात से यंग को बहुत बुरा लगा उसे ब्रेक अब कर लेता है यून को भी किसी की ज़रुवत थी वो शिन को बुलाती है और ये दोनों इंटिमेट हो जाते है घर आने के बाद हम उसे आस्क्रीम खाता देख सकते है और डारेक्ली नेक सिन्मा में दिखाया कया है कि वो हस्पिटल में थी वो प्रेगनेंट है वो कभी भी मदर बन नहीं सकती थी इसे वज़े से अपने बेटे को उन्होंने अडॉप्ट किया था वो प्रेगनेंट है ये एक तरीक का मिरैकल था अब बहुत दिन बीच चुके थे यंग और यून ये दोनों अलग-अलग रह रह रहे थे यंग को जब पता चला कि यून प्रेगनेंट है तो उसके पास वाता है कहता है प्लीज फिर से मेरे पास आजाओ यून उसे मना करती है कहती है ये चाइल्ड तुम्हारा नहीं है यंग ने कहा कि जब हमने अडॉप्शन किया था तो मैं उसे अपना ही बेटा मानता था मुझे तब भी कुछ भी फरक नहीं पड़ा था और अब भी नहीं पड़ेगा वो फिर से बुछता है कि प्लीज मेरे पास वापस आजाओ यून इस बार भी उसे मना कर देती है पहले अफेर तो यंग नहीं किया था उसे इन और करता था टाइम नहीं देता था उसकी नीड्स को complete नहीं करता था तो इसी वज़े से यून ने उस पर cheat किया यही चीज वो फिर से repeat नहीं करना चाहती वो अपनी लाइफ से खुश थी अपनी बेबी के लिए excited थी तो मौन करकर लाइफ को embrace करना सीख लेती है इसी तरीके से यह movie end हो जाती है अगर आपको explanation अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को like कर दीजेगा बहुत सारी movies लेकर आते रहता हूँ तो प्लीज इस चैनल को subscribe कर दीजे और bell notification icon दोने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक ने movie के साथ तब तक लिए thank you और आप अपने आपका खैल रखिया